दरवाजे पर पराग अकीरा को दरिया में बसी jalpari की दुनिया में ले जाने को आ गया था। वहीं सागर अकीरा का सच जान गया था और अकीरा के हाथ उसका जादुई बटन लग चुका था। अब आगे क्या होगा कहानी का अंजाम, ये देखने के लिए आज का एपिसोड बहुत अहम रहेगा।
अकीरा कहाँ है?
वो तो अंदर है, पर तुम कौन हो बेटा? तभी अकीरा अंदर से बटन लेकर आती है, उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। तभी दरवाजे पर सागर भी पहुंच जाता है।
अकीरा!
पराग! अकीरा सागर को देखकर और रो पड़ती है।
अकीरा, तुम ठीक तो हो ना? मैं तुमको हमारी दुनिया में वापस ले जाने आया हूँ।
चलूंगी पराग, तुम्हारे साथ जरूर चलूंगी। वैसे भी ये इंसानी जिंदगी मुझे कुछ ज्यादा ही रास आ गई थी, पर अब नहीं।
मुझे तुमसे कोई जरूरी बात करनी है अकीरा, जरा कमरे में चलना।
पर मुझे कोई बात नहीं करनी।
मेरी बात तो सुनो अकीरा, तुम एक jalpari हो, ये बात मैं जान गया हूँ।
सागर अकीरा का हाथ जैसे ही थामता है, अकीरा के काढ़े का असर पूरी तरह खत्म हो जाता है और वह एक झटके में jalpari रूप में बदलते हुए चांदी की तरह चमकने लगती है। सुरीली सागर दोनों कहानियों वाले jalpari को सामने देखकर हैरान थे।
यही सच में जान गया था अकीरा कि तुम इंसान नहीं jalpari हो, तभी तुम यहाँ के तौर तरीकों भाषा से वाकिफ नहीं थी।
सागर अकीरा के जैसे ही पास आने लगता है, अकीरा उसे तुरंत रोक देती है। रुक जाओ सागर, एक भी कदम आगे मत बढ़ाना। अगर तुमने मुझे छुआ तो मैं पत्थर बन जाऊंगी। छूना नहीं। सागर वहीं थम जाता है और अकीरा आगे बढ़कर पराग का हाथ थामकर सागर से मुंह फेर लेती है। चलो पराग, लौट चलें। सागर बेटा, रोक ले बहू को, jalpari हुई तो हमसे अलग थोड़ी है। बेटा तू मुंह फेर कर क्यों खड़ा है? सागर अपने आंसू पोंछकर अकीरा से नाराज होने का नाटक करता है।
जाने दो माँ, जाने दो इसे, ये वैसे भी यहाँ हमारे लिए थोड़ी रह रही थी, सब कुछ इसका ही लालच था। इतने दिन से हमारे बीच ये अपने मतलब के लिए रह रही थी ताकि अपने वो सच्चे मोती ढूंढ सके। ये इसका लालच था या नहीं? और आज मुंह फेर कर जाने में इसे अगर जरा भी बुरा नहीं लग रहा तो जाने दो माँ इसे। पूरी दुनिया ही खुदगर्ज है तो जलपरियां कोई अलग थोड़ी होंगी।
अकीरा सागर की बात सुनकर पलटती है और पराग का हाथ छोड़कर सागर की ओर मुड़ती है। सही कहा तुमने सागर, खुद गर्ज तो है दुनिया, और मैंने भी इतने दिनों से इस मतलबी दुनिया में रहकर कुछ आप सबका हुनर खुद भी देख लिया है कि किस तरह साथ रहने वाले की मजबूरी का फायदा उठाया जा सकता है। अकीरा अपने शाही थैला सागर को दिखाती है और उसमें से उसका जादुई बटन निकालकर सागर को दिखाती है। इस पोटली को पहचानते हो सागर? ये आज मुझे तुम्हारी अलमारी से मिली, यानी पिछले एक महीने से जिसे मैं ढूंढ रही थी गली गली, वो चीज मुझे इसी आंगन में मिली, मेरे ही दोस्त के कमरे में। कहा गुंडों ने चुराई होगी, मैं मान गई। कहा मेरे साथ रहोगी तो काम और दाम दोनों मिलेगा, वो भी मैं मान गई। पर तुम जो कर रहे थे उसे फायदा उठाना नहीं कहते।
अकीरा, जाने दो इन इंसानों को, दरिया में चलो। तुम्हारी माँ रानी मरियम की तबीयत ठीक नहीं है।
सुना तुमने, मैं इस बटन के ना मिल पाने की वजह से अपने घर से दूर थी। ऐसा मजाक हमारे यहाँ तो नहीं होता सागर।
क्यों सागर, क्यों? क्यों उठाया तुमने मेरी मजबूरी का फ़ायदा?
क्योंकि मैं प्यार करने लगा था तुमसे। मेले में जो हुआ तुमको तो खबर तक नहीं है।
मेले में अकीरा भीड़ में घूम रही थी, तभी सागर को भीड़ में चमकती पोटली नज़र आ रही थी जो किसी लड़की के कमर पर लटकी थी। सागर ने आओ देखा ना ताओ, झट से पोटली को कमर से छीन लिया और अपने पास रखने लगा। तभी उसकी नज़र अकीरा पर पड़ी और वह उसका रूप देखकर अपने होश खो बैठा।
माशाअल्लाह, ये लड़की है या हुस्न परी? मैं इसका सामान अपने पास रखकर पाप कैसे कर सकता हूँ? नहीं नहीं, मैं इसे मौका मिलते ही वापस से इसकी कमर पर ही लटका दूँगा।
मगर अकीरा मेले में से चली जाती है और सागर वह मौका गंवा बैठता है। मगर सागर को अकीरा रोते हुए रात के समय में मिलती है।
तुम मेरे यहाँ चलो छमिया, और बदले में मेरे घर में रहकर तुम माँ की काम में मदद भी कर सकती हो।
अकीरा राज़ी होकर सागर संग उसके घर आ गई थी। उस रात सागर पोटली निहारता रहा।
आखिर ऐसा क्या होगा इस पोटली में? क्या होगा कि अकीरा एक अजनबी संग रहने को तैयार हो गई? खोलकर देखूँ क्या? नहीं नहीं, मुझे कुछ परवाह नहीं है कि इस पोटली में क्या है। अभी जो मेरे पास है वो दुनिया की सबसे कीमती बात है, मेरी अकीरा। जब तक मैं अकीरा को अपना नहीं बना लेता हूँ, तब तक मैं उसकी अमानत अपने पास सुरक्षित रखूँगा।
और सागर उस पोटली को अलमारी में सुरक्षित रख देता है।
और आज काम से लौटते समय मैं तुम्हें तुम्हारी अमानत वापस देने ही वाला था, मगर धोखा तो मुझे भी मिला है ना। तुमने अपनी पहचान जो छिपाई।
<laughs> धोखे की बात भी वह कर रहा है जालिम, जो मुझे तीन बखत के खाने में भी धोखा परोस कर ही खिला रहा था। चलो पराग, घर लौट चले। अकीरा पलट कर पराग का हाथ थामती है तो सुरीली उसे रोकती है। अकीरा बेटा रुक जा, रुक जा बेटा, तू ऐसे मत कर, तू इस घर की बहू है, तू ऐसे कैसे जा सकती है, वो भी किसी अनजान लड़के के साथ। अनजान? पराग अनजान नहीं है, वो मेरे बचपन का सबसे अच्छा दोस्त है, और हाँ मंगेतर भी। और क्या कहते हैं, बहुत जल्द हम दोनों ब्याह भी करेंगे। बुलाऊँगी, आना जरूर, दरिया के बाहर से ही झांकना। सागर, अगर मैं दिख जाऊँ, क्योंकि अब यह अकीरा तुमको कभी नजर नहीं आएगी, कभी नहीं नजर आएगी। जमीन पर अकीरा के आँसू गिरकर मोती में बदल गए थे, जो इधर उधर बिखर रहे थे। अकीरा पराग संग दरिया किनारे चली जाती है और सागर डबडबी आँखों से बस पुतले की तरह वहीं खड़ा रह जाता है। अकीरा पलट कर देखती है कि सागर उसे रोकेगा या नहीं, पर सागर मुँह फेर कर खड़ा था। कुछ पल बाद जब सागर पलट कर देखता है, अकीरा मुँह फेरे जा रही थी। एक जरा सी बात के चलते आज तो साफ मन के लोग एक दूसरे से खफा थे। इसलिए दोस्तों, जो भी कहना हो वक्त रहते कह देना चाहिए, कहीं कहने से पहले सामने वाला अलविदा ना कह जाए। तुम हो गम को छिपाई, मैं भी सर को झुकाई, तुम भी चुप हो मैं भी चुप हूँ, कौन किसे समझाए, अब दूरियाँ इतनी है तो मिलना यहाँ कल हो न हो।
अकीरा, मेरा हाथ पकड़ो और बस खत्म करो ये कहानी।
अकीरा पराग का हाथ पकड़ती है और दोनों Jalpari रूप में जादुई बटन की मदद से दरिया के अंदर प्रवेश कर जाती हैं। पराग अकीरा को लाने के मिशन के बीच सोनिया को तो भूल ही जाता है।
माँ, धोखा दे गई मुझको माँ। इतना प्यार किया, दिल जोड़कर प्यार किया, दिल निचोड़ कर चली गई माँ। अब मैं कैसे जीऊँगा माँ, कैसे?
सागर बेटा, देखा जाए तो धोखा तूने भी उसे उतना ही दिया ना। अगर वो धोखेबाज है तो तू भी तो वही हुआ ना। तेरी बात अलग कैसे हुई? तूने चोरी करके अपना अस्तित्व छिपाया, अपने घर के लिए, अपनी अकीरा के लिए। उसी तरह उसने इंसान बनना, अपना अस्तित्व छिपाया अपने वजूद के लिए, अपने घर लौटने के लिए। तो दोनों में से किसका तराजू हल्का भारी है? मुझे तो दोनों का बराबर लग रहा है। बात सच झूठ की नहीं है, बात बस मजबूरी की है। एक और पहचान छिपाए रखने का खतरा था तो एक और प्यार खो जाने का खतरा। मगर आखिर में तो वह चली ही गई ना। तू चाहता तो उसे रोक सकता था। अब भी देर नहीं हुई है बेटा। जा, रोक ले उसको, रोक ले। ये सुन सागर दौड़कर दरिया के पास जाता है, पर तब तक अकीरा उसकी ज़िंदगी से बहुत दूर जा चुकी थी। सागर को अब अकीरा की विदाई का एहसास हुआ और वह वहीं दरिया पर बैठे चिंघाड़े मार मार कर रोने लगा।
अकीरा लौट आओ अकीरा, मैं कभी कोई बात नहीं छिपाऊँगा तुमसे। प्लीज़ लौट आओ। मैं Jalpari के तौर तरीके भी सीख लूँगा, बस तुम लौट आओ प्लीज़।
तभी सागर के कंधे पर एक हाथ आता है और सागर चौंक जाता है। सोनिया अंधेरी गुफा में बंधी हुई थी। तभी उसके सामने लोहे की रॉड लेकर एक आदमी की परछाई आती है। नहीं, मारना मत, बहुत दुखता है, मत मारना। तुम मुझसे चाहते क्या हो? बोलो क्या चाहिए? मैं बताऊँ, मैं क्या दे सकती हूँ? मैं बहुत सारे सच्चे मोती तुमको दे सकती हूँ। तुम उनको बेचकर बहुत अमीर बन सकते हो। आखिर कौन हो तुम और चाहते क्या हो मुझसे? सागर पलटकर देखता है तो पीछे शकील और उसका पंटर गबरू बबरू खड़े थे।
तुम छुओ मत मुझे, सब तुम्हारी वजह से हुआ है। पता है मुझे, तुम ही तंग करते थे ना अकीरा को। लो देखो, चली गई वो अब। जानता हूँ बेटा, सब मेरी ही गलती है। बहुत पाप कर चुका हूँ अपने जीवन में, मगर अब और नहीं। अब कुछ अच्छा करने की बारी है। तुम अकीरा को चाहते हो ना, तो क्यों ना खुद जाकर उसे ले आओ। क्या मैं? मगर कैसे? इतने साल तेरे बाप ने यूँ ही भाड़ नहीं झोंका है, कुछ तो सीखा ही है। बरसों से Jalpari की दुनिया में जाने का तरीका खोज रहा हूँ, पर अब मुझसे ज़्यादा तुम्हारा जाना ठीक रहेगा। किसी जगह तो बाप होने का फ़र्ज़ अदा करूँ। वैसे भी मेरे लालच के आगे तेरे प्यार की लड़ाई ज़्यादा ऊपर है।
तो तू जीत गया, मैं हार गया बेटा। चल, मुझे अपने घर ले चल, मैं तुझे अकीरा को वापस लाने का रास्ता बताऊँगा।
सागर को तो विश्वास ही नहीं हो रहा था। वो बेचारा शकील के पीछू पीछू हो लेता है।
यार बबरू, आज तो मालिक मालिक ही नहीं लग रहे। हाँ यार, आज तो किसी पिक्चर के हीरो के बाप लग रहे हैं। लगता है बूढ़ा सठिया गया है। <laughs> तो मालिक की पिक्चर का टाइटल क्या होगा? सठिया बूढ़ा खिसकी खटिया। <laughs>
हम्म पंटरो, मैं सब सुन रहा हूँ और बूढ़ा होगा तुम्हारा बाप।
सागर उनको घर ले आता है। वहाँ हेमा भी आई हुई थी। सुरीली शकील को घूर कर देखती है। भैया, ये आप?
निरमा के लिए कर रहा हूँ। क्या पता मुझे अपने बेटे की मदद करता देख वो स्वर्ग में बैठी मुस्कुरा रही हो। माफ़ करना सुरीली भाभी जी, गणपत भाई के साथ मैंने जो किया, वो जब आप लोग जानेंगे तो मेरे मुँह पर थूकेंगे। लेकिन अगर अभी बताया तो सागर मेरी मदद लेने से इनकार कर देगा और ऐसे में वो बिना मदद के अकीरा तक कैसे पहुंचेगा? तो मुझे वो बड़ा सच तुम सबसे छिपाकर एक अच्छा काम करना ही होगा। अब मैं तुम्हारे लिए विशेष काढ़ा बनाने की प्रक्रिया करूँगा, लेकिन ध्यान रहे, Jalpari की दुनिया में उस काढ़े का असर केवल पाँच दिन रहेगा और तब तक अकीरा को लेकर तुम नहीं लौटे तो तुम उस दुनिया में पत्थर में बदल जाओगे, क्योंकि Jalpari की दुनिया में इंसानी प्रवेश मना है, मगर मेरे इस विशेष काढ़े से तुम नर Jalpari में बदल जाओगे। पाँच दिन? ठीक है, ये पाँच दिन में ये सागर अपनी अकीरा के लिए दरिया आकाश एक कर डालेगा।
और शकील काम पर लग जाता है और विशेष काढ़ा बना देता है।
मगर इसे आज नहीं पी सकते, इसे रात में चाँद की चांदनी के नीचे रखे रखना होगा। उसी से तुम्हारी आम इंसानी चमड़ी बदलकर Jalpari की चमड़ी की तरह चांदी की तरह चमकेगी, तो तुम इसे सुबह पीना।
सागर की रात बड़ी बेचैनी से कटती है। वो अगले दिन सागर काढ़े को उठाकर दरिया किनारे आ जाता है। सुरीली हेमा, शकील और पंटर भी सागर को विदा करने साथ आते हैं।
सागर बेटा, एक सांस में पी जा और ले आ घर बहू को। <laughs> बहू? हाँ हाँ, अभी अकीरा बहू शब्द सुनती तो खूब हंसती।
हाँ, और पूछती, माँ जी मैं बहू बन गई ना? बहू करके पूछती, पगली कहीं की। ले सागर, जब उससे मिले तो ये मोतियों की माला उसे पहनाना कि उसके आँसू में मैंने धागा पिरो दिया है। अब भावनाएँ बिखरेंगी नहीं, सिमटकर हम सबके बीच सुरक्षित हो गई हैं। जा, ले आ बहू को। सागर अपने परिवार का यूँ एकजुट होना देख इमोशनल हो गया और एक झटके में काढ़ा पी गया। काढ़ा पीते ही उसकी चमड़ी भी चांदी की तरह चमकने लगी और सागर नर Jalpari में बदल गया। अब देखिए क्या सागर अकीरा की कहानी तक पहुँच पाएगा और क्या होगा अंजाम सोनिया का। देखते रहिए हमारे आगे के भाग इश्केदरिया में केवल anim stories पर। Thanks for watching.